हेलो बच्चो मेरी पार्ट शाला में आपका स्वागत है आज किस क्लास में हम क्लास 7 मैथ की बुक के एक्सरसाइज 1.4 के कुछ क्वेश्चन को हल करेंगे सबसे पहले ले लेते हैं कुष्चन नमबर वन हम लेते हैं इसका कुष्चन नमबर वन का E इसके 7 या 8 पार्ट हैं एक पार्ट मैं करके दूँगा बाकी आपको खुद करने हैं तो इसमें कहरा है 3 divided by minus 2 plus 1 तो अभी divide करने से पहले हमें जो bracket के अंदर जो sum है उसको solve करना होगा उसके बाद हम divide करेंगे तो 13 divided by अब ये minus 2 में plus 1 करना है हमने तो 2 में से 1 get आया 1 और sign कौन सो अगा negative क्योंकि ये बड़ा है minus 1 अब 13 को minus 1 से divide करना है तो जब मैंने बताया था आपको कि जब हम divide करते हैं negative number से तो answer mission negative होता है और 13 को जब 1 से divide करते हैं answer 13 तो इसका answer हो जाएगा minus 13 अब ही हम करते हैं इसके बाद में question number 2 question number 2 में कह रहा है verify a divided by b plus c is not equal to इस symbol का मतलब है उसके बराबर नहीं है a divided by b plus a divided by c और इसके part a में question number 2 के part a में जो first part है उसमें a की value है 12 b की value है minus 4 और c की value है 2 तो जब verify करना होता है हमने किसी question को तो हम क्या करते हैं कि दोनों part में वो values लगाके उनको solve करेंगे फिर देखेंगे कि दोनों sides left side और right side बराबर है या नहीं है तो हम क्या करते हैं पहरे left side ले ले लेते हैं this is called left hand left hand side यह है a divided by b plus c अब इसमें यह values हम लगाएंगे a है 12 इसको divide करना है हमने minus 12 plus 2 से तो पहले हम इसको solve करेंगे minus 12 में से 2 जमा करना है तो हो जाएक answer minus 10 sorry गलत हो गया गलत हो गया यह 4 है यह 4 है b is minus 4 a is 12 c is 2 तो minus 4 को जब 2 से divide करेंगे तो answer हो जाएगा minus 2 और जब 12 को 2 से divide करेंगे answer होगा 6 और चूंकि यह divisor minus है तो answer होगा minus तो यह left hand side का answer है minus 6 तो अभी हम right hand side निकाल लेते हैं उसको यहाँ पे कर लेते हैं a divided by b plus a divided by c तो a की value है 12 उसको divide किया हमने minus 4 से इसको plus करेंगे a 12 divided by 2 तो 12 को जब 4 से divide किया तो answer आएगा minus 3 क्योंकि जिस से हम divide कर रहे हैं वो minus है plus 12 को 2 से divide कि answer 6 minus 6 minus 3 और 6 को add करेंगे answer आजाएगा 3 तो left side का answer है 6 और right hand side का answer है 3 तो मतलब यह दोनों बराबर नहीं हैं so therefore this side is not equal to this side statement verified यह हमने इस question में करना थे statement को verify करना था कि क्या यह इसके बराबर है के नहीं है तो values लगाके यह जो values question में दी हुई है हमने दोनों side को solve किया इसका answer निकला minus 6 minus 6 और इसका निकला 3 दोनों equal नहीं है so this is true this statement is true तो यह आपका question 2a हो गया अभी एक और question कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए कि division कैसे करते हैं हम करते हैं question number 4 question number 4 में वो आप से कह रहा है write five pairs of integers a and b यह आपको डूलने है pair of integers such that a divided by b is equal to minus 3 a हमने डूलना है b भी डूलना है a को b से divide करेंगे answer हैगा minus 3 तो उसने एक example भी दे रखा है कहता है एक pair होता है six and minus two यह एक pair है हम इसको चेक कर लेते हैं जब six को minus two से divide करेंगे तो six को दो से divide किया तीन और minus है तो minus आ गया तो यह value उने बताई थी अब हमें ऐसे कुछ pair डूलने है तो इसको करने का सबसे आसान तरीका यह होता है मैं आपको एक example बताता हूँ जैसे 12 divided by 4 is equal to 3 तो 12 divided by 3 is equal to 4 3 से 12 को divide करेंगे answer आएगा 4 12 को 3 से divide करेंगे answer 4 तो यहाँ पे हम क्या करेंगे कोई भी number ले लेंगे मान लिए हम number ले लेते हैं 15 और 15 को हम minus 3 से divide करते हैं तो answer आएगा minus 5 तो यह पेर बन गया 15 minus 5 क्योंकि हमने एक को minus 3 से divide करके देखा हमने इसकी value 15 रखी तो minus 5 तो एक पेर बन गया 15 और minus 5 तो यह 3 का table से आप कोई भी value ले सकते हो 18 divided by minus 3 तो answer आएगा minus 6 तो यह दूसरा पेर बन जाएगा 18 और minus 6 तो ऐसे ही बाकी पेर भी आप बना सकते हैं इन्होंने पांच पेर डूड़ने के लिए कहा है मैंने आपको दो पेर बना के दिखा दिये तो बाकी पेर आप खुद try करिए ठीक है इस तरह हमने इस exercise के तीन चार question solve किये हैं तो basically आपको फिर से मैं याद करा देता हूँ कि multiplication और division में एक inverse relationship होता है जैसे 2 into 3 is equal to 6 तो 6 को अगर हम 3 से divide करेंगे तो answer आएगा 2 ये वाला answer 6 को हम 2 से divide करेंगे तो answer आएगा 3 तो इस चीज़ को आप use कर सकते हैं ऐसे division के question solve करने के लिए जहां पे आपको कोई missing number डूड़ना है ठीक है जैसे मैं बोलू 75 को आपने minus 75 को आपने divide करना है किसी number से answer आना चाहिए 5 तो आप क्या करोगे 75 को 5 से divide कीजिए तो हो जाएगा 15 अब ये minus है ये plus है तो मतलब ये भी minus होना चाहिए दोनों minus होंगे तब ये answer जो है plus में आएगा तो हमने कैसे डूड़ा 75 को 5 से divide कर दी answer 15 आगया तो ये इस exercise के हमने किए first four questions तो बाकी जो questions है वो मैं अलग video में करके आपको समझाऊँगा तो अगर आपको ये video अच्छे लगी है इसे like कीजिए अपने friends के साथ share कीजिए और मेरे channel को subscribe कीजिए Thank you ट्रू पर बाकी जड़ से लगी में थाद़ाँगा को ये जचिए और का आपको ये लगी जगए लगी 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 है